माफिया अतीक एहमत का शूटर बल्ली पंडित उर्फिस सुधान शुत्रिवेदी गिरिफतार किया गया है दावा है कि वो अतीक की भीवी शाहिस्ता परवीन का करीबी है उमेश परहत्यकान के पांस दिन पहले वो बल्ली के साथ नजर आई थी इसका सिसी टीवी फोटेज भी सामने आया था जानकारी के मताबिक बल्ली एक जोला भम के साथ गिरिफतार हुआ जोले में रखे दस अदद देसी भम हुए थे तमंचा सटा कर ठेकेदार से दो लाग रुपे के रंगेदारी मांगने के मामले में गिरिफतारी हुई थी प्रियागराज के चक्या इलाके से बल्ली की गिरिफतारी हुई आरोपे की बल्ली ने बालू गिट्टी के ठेकेदार श्यामपाल से दो लाग रुपे के रंगेदारी मागी थी बीस अजार रुपे चीन भी लिये थे उमेश पाल शूट आउट केस से पांस दिन पहले बल्ली पंडित से उसके घर माफिया अतिक की पत्नी शाइस्ता परवीन मिलने पहुची थी दोनों की मुलाकात का CCTV फोटेज भी शूट आउट के बाद सामने आया था उमेश पाल हत्यकान की हुए आज एक साल हो चुकी है मगर हत्यकान के बाद से फरार चल रही माफिया तिक की पत्नी शाइस्ता परवीन को पुलीस अभी तक नहीं पकड़ पाई है शाइस्ता को पकड़ने के लिए पुलीस ने कई जगा चापे मारी भी की फिर भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा आपको पता दे कि पिछले दिनों पुलीस को शाइस्ता की प्रयागराज में होने का इंपुट मिला था इसलिए देर रात पुलीस ने शाहिस्ता को पकड़ने के लिए कई जगहों पर छापे मारी भी की थी उमेश पाल अत्याकान के बाद से शाहिस्ता परवीन फरार चल रही है क्योंकि उमेश पाल शूट आउट केस में नामजद आरोपी है आखरी बार शाहिस्ता की प्रयागराज से सीची टीवी फोटेज भी सामने आई थी जिसमें उसके साथ गुड़ू मुसलिम भी दिखाई दे रहा था इसके बाद से जाज एजंसिया लगातार उसकी तलाश में छापे मारी कर रही है लेकिन अभी तक उन्हें शाहिस्ता की कोई भी जानकारी नहीं मिली है जाँच एजंसियों को ऐसी उमीद थी कि अतिक की हत्या के बाद से वो सरेंडर कर सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ पुलिस ने शाहिस्ता पर 50 हजार का इनाम भोशित किया है अब्सक्राइब मिली है इस चैनल को देखने के लिए लाइक करें, सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें